हलो गाई जे गूड मॉनिंग वेलकम वेक ऊन फोमा एजुकेशनल अब देखो हम लोग जो लास लेक्चर में डिसक्स कर रहे थे वह यह था कि कोरेलेस फोर्स के इफेक्ट क्या होते हैं कोरेलेस बल्के प्रभाव जो होते हैं उनके बारे में हम लोग डिसकसंग कर रहे थे और हमने उसके उपर कापी सारे बाते कर लिए कि हमने यह बोला कि अगर किसी पार्टिकल को ख्षेतिस भी सामय फेका जाए मतला होरी जॉन्टली अगर कोई पार्टिकल मूग करता है तो उसके उपर कोरेलेस फोर्स कैसे लगता है वो डिसकस किया फिर हमने बोला कि किसी प ट्वर्टिक्ल को वर्टिकली अपवर्ड फेका जाये उर्थुत्त तो उस पार्लll exists क्या प्रभाव कोगा ठीकता टोस्त क्या है अपना टॉपिक कि इह थो मार्वार टो करें और एुर्थुत्पर कि और inषर करह केरे ओंगा-पर कोरियोलिस बल का प्रभाव कोरियलस बल का प्रभाव a effect of coreless force effector coreless force on a moving particle vertically forward ओने वर्टिकली अपवर्ड मुविंग बार्टिकल ओन्दी अर्थ अश्यग है प्रत्वी के ऊपर अगर हम लोग किसी कंगे ऊपर की तरफ है कि वो वो हमारे को calculate करना है कि वो सीधा जा रहा था तो correlisable की वज़े से वो पूरो की तरफ जाएगा या साउथ की तरफ जाएगा इस्ट में जाएगा वेस्ट में जाएगा कौन सी डारेक्शन में वो होगा और कितना विचलीत होगा तो वो होगा कितना वो सारे चीज हम लोग इस डेरिवेशन में calculate करेंगे ठीक है इससे पहले वाला डेरिवेशन था उसमें ये बोला था कि उपर से कुछी चीज को गिरा है तो उसका विचलन उसका deflection कितना होता वो हम लोग calculate कर चुके अब उसका just opposite calculate कर रहे हैं ठीक है तो हम लोग बात करते हैं जनरली जो calculate करते हैं हम लो उत्री गोलार्द और ये दक्षणी गोलार्द तो उपर वाला जो हिस्सा है ये उत्री गोलार्द का है हम लोग जो सारे calculation करते हैं उत्तरी गोलार्द में करते हैं जनरली फिर बागी उसका उल्टा होता है वो हम लोग दक्षणी गोलार्द के लिए मान लेता है ना सावतन लिखो माना एक M दरवेमान का करने उर्द्वादर उपर की और माना एक M दरवेमान का करने उर्द्वादर उपर की और U प्रारंबिक वेग से फेका जाता है ठीक है? तो इस पर लगने वाला कोरलेस बल निमन प्रकार होगा इंग्लिस में लिखो लिख तरवेकल लिखे बतो होगा लिखेे साफर लिखे tabii लिखेटे अखडर लिखे ईको लिखे टिकmbol लिखेटाब लिखेट해서 व्रेटाब लिखेट Northern Hemisphere on the Northern Hemisphere ठीक है यह बास समझ में आगे Northern Hemisphere में हम लोग इसको पर तो देखो इस पर कॉरलेस पोर्च कैसे लगेगा कॉरलेस पोर्च जो होता है उसका वेल्यू फोर्मुला जो होता है वो लगाता है हम लोग कॉरलेस बन कॉर्लिस फॉर्स कॉर्लिस फॉर्स जो है उसका फॉर्मूला जो है एप वेक्टर इज इक्वाल टू माइनस टू एम ओमेगा वेक्टर क्रोस वी डेश वेक्टर ओमेगा तो है प्रिथ्वी का कोण ये वेक्ट इंगुलर वेलसिटी ओफ अर्थ ओमेगा का जो वेल्यू है ओमेगा कॉस लेमडा जे डेश के प्लस ओमेगा साइन लेमडा के डेश के ये फॉर्मूला आपको जहां रखना है न हम लोग पहले ही ये कैल्कुलेट कर चुके हैं काफी बार इसके बारे में बात कर चुके तो बार बार ये फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा ओमेगा हो गया जो वेग है यह वीडेश वीडेश कौन सा वेलोसिटी है पार्टिकल जिस वेलोसिटी से मूव कर रहा किसी भी टी टाइम पर उसके उपर उसका जो वेलोसिटी यह वो है पार्टिकल का पर इसको डेश में लिखते हैं हम लोग डेश में इसलिए लिखते हैं क यह तो यह ऐसा है आगे चलते हैं वेग वेलोसिटी देखो किस कंड का प्रारंबिक वेग कंड का प्रारंबिक वेग कितना है यू है इनिशेल वेलोसिटी ओफ पार्टिकल कितना है यू है इनिशेल वेलोसिटी यू है तो देखो न्यूटन का जो इक्वेशन है उससे देखो इनिशेल वेलोसिटी वो है यू वेलोसिटी यू उपर की तरफ है तो ऊपर की तरफ है तो ऊपर की तरफ कितने एंशेल यू के देशल के टाह्यूब यू ए बbreed की तरफ हमने जो लास्ट डू करें वहां पर हमने देखा था कि कौपर की तरफ और उपर की तरफ होता उर्दूर्दूर वेलोसिटी ओगा इनिशेल यू रो कि एकसलेराशन की बात किरूंद में एकसलेराशन तो इस पार्टिकल के उपर कौन सा duplication कiblगा गुरुत्विय तुप़न हो दर नीची की तरप मदले माइनस थे की श clamps अब जो इस यह formula इसमें देखो आता है इसको टू लिखाताना equation तो इसमें देखो V-vector जो है U vector का value यह लिख दो U k- और यह जो है plus एक vector का value यह है G-k-t इसके अंदर U और यह दोनों का value पूट कर दिया है आगे चला देए इसको V- is equal to U k- minus gt k-d इस minus को बहा ले देए तो V- जो है वो है U minus gt दोनों के direction k-d यह अपने को मिल गया V velocity मिल गया V- जिसको बॉल टे है हम लोग V- velocity मिल गया यह हो गया ठीक है एक omega है V- पी मिलके दोनों का value यह पर पूट कर दूँ तो आफ वेक्टर मिल गया तो देखो टू और त्री से ओमेगा वेक्टर क्रोस V- डेस calculate कर लेते हैं 2 और 3 से इसको थ्री बोल देता हूं है by 2 and 3 by 2 and 3 omega vector cross V- vector calculate करूँ तो आएगा i-dash j-dash k-dash cross multiplication omega का जो value है omega यह रहा यह चापने omega cos lambda j-dash i-dash में तो है नहीं कुछ time इसमें j-dash में k-dash में तो दोनों value वहां पर रखो तो तो 0 omega cos lambda और इसमें omega sin lambda ठीक है और इसमें k-dash में हैं तो 00 यह आएगा u-gt यह आगे v-dash का ठीक है तो calculate करो यह आया omega-dash cross v-dash is equal to i-dash kip multiply गया यह से multiply होगा omega cos lambda u-gt u-gt यह हो गया इसके बाद में j-dash वाला करेंगे j-dash वाला यह 0 होगा यह 0 होगा तो यह बागी के 0 होंगे यह बस यह की term मिलेगा इसमें यह मिल गया इसको equation number 4 कर लो equation number 4 अब omega vector cross v-dash vector इसका तो value अपने पास में मिल गया इसका value तो अपने पास में by 4 and 1 f vector is equal to minus 2m omega vector cross v-dash का यह आ जाएगा तो यह आएगा omega cos lambda u-gt और यह i-dash kip ठीक है इसको तोड़ा सा ठीक से लिखे तो यह आएगा minus 2m omega cos lambda u-gt i-dash kip यह final अपने को correlus force यह लगेगा किसी भी time t पर उस particle पर जो उपर की तरप जा रहा उस पर force बल लगेगा वो लगेगा इतना आई बास समझ इतना force लगेगा यह मेरे को समझ में आ गया direction की अगर बात करूँ तो direction दिस्सा की बात करते हैं देखो direction की तो ऐसा है हम लोग यह i-dash ले लेते हैं इधर यह minus i-dash ले लेते हैं यह north यह south यह east यह west अभी देखो हम लोग कौन सी direction में लग रहा है यह force यह लग रहा माइनस आ रहा तो माइनस i-dash में लग रहा एक तरीके से यह पार्टिकल है इसको ऊपर की तरफ अगर मैं फेकता हूं तो इस पार्टिकल पर कोर्लेस फोर्स जो लगेगा वो लगेगा वेस्ट की तरफ इस तरफ लगेगा एफ जो फोर्स लगेगा वो इस direction में लगेगा इस तरफ तो पार्टिकल सीधा नहीं जाने के बज़ाए थोड़ा इधर चाले जाएगा आई बात समझ तो जब पार्टिकल को जहां यहां जाना चीए था पार्टिकल जाएगा यहां तक आई बात समझ तो पार्टिकल इधर नहीं जाके इधर जाएगा और फिर वापस जब गिरेगा तो वापस गिरते वक्त पार्टिकल को सीधा गिरना चीए लेकिन इस टाइम कहां पर गिरेगा इतनी दूर जाके गिरेगा मतलब जो विचलन आएगा फाइनली वह इतना विचलन देड़ा नेरेक्षن करें तो इस तो फाइनली जो विचलन आयेगा उसमें डिफ्लेक्शन आया प्रक्यों कि से वह इतनी दूर जाके गिरेगा उसकी स्टार्टिंग अपन्स एपने दूर जाके गिरेगा तो मुझे यह Micheline depth X का वेल कोल्य के शे करना है तो हम सब्मस्था एक बाद टाइम का एडिया ले लेते हैं फिर इसको कंटीनू करते हैं यह अनुफ टाइम तो देखो यह को अलगे यह पूरो की तरफ लगेगा इतनी बास समाझे आगई ठीक है तो यहां पर लिख लो एक लाइन लिख लो एक लाइन लिख लो यह सब छापना है यह सब छापना है ठीक है यह सब छापना है तो यह छापने के बाद में लिखना है या पर पोज करके पहले यह छाप लेना और उसके बाद में लिखना है लिखो उत्तरी गोलार्द में, पॉइंट बनागे, लिखना पॉइंट बनागे, उत्तरी गोलार्द में, उर्दु आदर उपर की और फेके गए कण पर, कॉइंट बनागे, पॉइंट बनागे, उत्तरी गोलार्द में, उर्दु आदर उपर की और फेके गए कण पर, कोरलेस बल, पश्चिम की और लगेगा, पश्चिम की और लगेगा, तता, दक्ष्णी गोलार्द में फेके गये कंण पर, तता दक्ष्णी गोलार्द में फेके गये कंण पर, कोरलेस बल पूर्व की और लगेगा? तब दक्षणी घुलार्द में फिक एकन पर कॉर्लेस भल पूर्व की ओर लगेगा ठीक है इंग्लेस में लिको डिकोरिलेस दिरेक्शिन ओप कॉर्लेस फोर्स दिरेक्शन ओप कॉर्लेस फोर्स will be in west direct, in west will be in west will be in west will be in west if particle is moving vertically upward if particle is moving vertically upward in northern hemisphere in northern hemisphere in northern hemisphere and and it will be it will be in east direction it will be in east direction if same event is happening if same event is happening in southern hemisphere if same event is happening in southern hemisphere hemisphere here it is here it is here to come here कommes एक स्वाह ओगेंगे इतना सब्सस्राइगा बिल्स कितना विल्यू कितना यह कितना आए तो कन में विचलन को करका विचलन है है इक सब्सक्राइग तब देफलेक्षएन दिफळेक्षण इंदि पार्टिक्र इसको एक्ष रेप्रेजेंट कर रहे हैं हम लोग ठीक है वी चलन देखो सबसे पहले हैं तो कॉर्रेलेस फोर्स सिंस एप इस इक्वास टू यह है माइनस टू एम ओमेगा कॉस लेमडा यू माइनस जे टी माइनस 2 एम ओमेगा कॉस लेमडा यू माइनस जी टी सिंस क्षाल हिए यह माइनस तो यह यह शोगड़ा रहा है कि पस्चिम किदी सामय है अगर हम क्यवर मेगनिटूड लिखे हैं लिखना क्यवर मेगनिटूड क्यवर मेगनिटूड तो हमारे को माइनस लिखने ही अरवत नहीं यह これ यह कितना अब इंटनाव यह कितना मीटर है कितना डिफिलेक्ट हो रहा बलको ऐसे लिख सकता हूँ बलको M A लिख सकता हूँ A को लिख सकता हूँ D V by D T और यह है 2 M omega cos lambda U minus G T right M से M will cancel out M will cancel out with M ठीक है तो D V by D T बचे आपने पास में और यह होगा 2 omega cos lambda U minus G T इसको मैं इसे रख लेता हूँ D V और इधर आजएगा 2 omega cos lambda U minus G T D T ठीक है बहुत साइट integration कर दूँ के दोनों तरफ integration करने पर इधर भी integration इधर भी integration अब देखो integration 2 omega cos lambda इसको तो बाहर ले लो क्या पर कोई सारी चीज़ तो constant है इधर integration होगा तो V आजएगा इधर integration होगा तो 2 omega cos lambda ये तो आगया बाहर ठीक है? और इधर आया U minus G T इंटो D T अब इसका integration कर लो आप इसका integration कर लो गया तो 2 omega cos lambda इसका integration आएगा U T minus G T square by 2 इसका integration किया तो U T हो गया और इसका GT square by 2 राइट इसमें limit तो है नहीं है अपने पास में limit तो है नहीं है तो limitless integration है तो इसको constant ले लो C1 ठीक है अब constant C1 ले लिया तो constant को हटाते हैं और constant को कैसे टाइंगे जिसे last lecture के अंदर जैसे हमने cases लेके constant को remove किया था सेम उसी वे में constant को remove करते हैं ऐसे देखो initial condition ले लो प्रारम भी एट टी जिकोस टू जिरो starting में क्या था देखो particle है ऐसे correlate sports लग रहा इस तरह तो टी बराबर जीरो पर टी बराबर जीरो मतलब जब इसको fake रहते हैं उस time पर क्या इस direction में कोई wake का गठक था नहीं क्योंकि जिस starting में जब fake रहते हैं उसको start किया था तब तो particle के अवल उपर की तरफ जा रहा था velocity कितना था जीरो तो टी इकवल टू जीरो पर इस direction में velocity है जीरो ए टी इकवल टू 0 वी इस कोई टू 0 ठीक है तो यह होगा तो रखो वी आगा 0 2 ωमेगा कॉस लेंडा 0 माइनस 0 टी का वेलू कर दिया तो आगए C1, तो ये तो सारा हो जाएगा, 0, तो C1 क्या हो गया, C1 आगया, 0, C1 0 आगया, constant, अटिक ना, constant का value पता चली गया, तो C1 का value 0 पुट कर देंगे, तो ये क्या मिलेगा, आता है, V is equal to 2 omega cos lambda ut minus gt square by 2, किसी के दिमाग में ऐसा हो कि सक्सार्टिंग में तो velocity u था ना, हाँ वो था, initial velocity था, लेकिन वो था उपर की तरफ, अभी हम क्या calculate कर रहे हैं, हम calculate कर रहे हैं, ये इतना विचलन, ये जो विचलन है, ये deflection है, ये calculate कर रहे हैं, ये x का value calculate कर रहे हैं, तो x का value calculate किसके वज़े से correlous force इस direction में लग रहे हैं, तो उस force वाले जो equation से हम लोग ले के आया हैं, तो वो जो velocity आया है, वो भी इस direction में आया है, वो velocity उपर वाला नहीं है, उपर की तरफ तो initial velocity u है, लेकिन इस direction में initial velocity 0 है, स्टार्टिंग में इस तरफ कोई भी वेग नहीं था, तो हम लोग जो calculation कर रहे हैं, इस direction की कर रहे हैं अभी, इधर की, कि इस तरफ कितना चला गया, तो इस direction का velocity आ रहा है, इस direction का है, और इस direction में, starting में velocity 0 था, ठीक है, clear, ओके, तो ये है, v is equal to ये, अब देखो, ये तो मिलगी है velocity पर मुझे तो velocity नहीं, मुझे x का value displacement calculate करना है, तो इसको ऐसा लिको, dx by dt, 2 omega cos lambda, ut minus gt square by 2, right, okay, इसको भी integration कर देंगे, हम लोग, इसको dx कर दो इधर, और इसको, 2 omega cos lambda, ut minus gt square by 2, इधर आजएगा dt, integration कर दो, दोनों तरफ इधर भी integration कर दो, और इधर भी integration कर दो, ये तो constant है इंटिग्रेशन से बाहर लेगे, करो integration, इसका जो integration आएगा, वो आएगा, x, और ये आएगा 2 omega cos lambda, ये तो constant है, बाहर का बाहर आएगा, इसका integration करणा keeps इसका इंटिग्रेशन आएगा यू टी स्क्वेर बाइट टू और इसका आएगा जी टी क्यूब बाइट ट्री आएगा तो टी इंटू टू इसे गारता हूं और लिमिट तो है निंट तो कॉंस्टेंट ले लो एक सी टू कॉंस्टेंट ले लो ठीक है जब मैंने इसको फेका तो यह दिरे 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 करके इदर आया ना तो विचलेंड कॉंसा होता है विचलेंड इस डिरेक्शन में कितना यहen ग्येप कितना है वहेए टी बाइबर जीरो पे तो विचारहीए इधरएदर कुछ भी नहीं किसका वा था हूशा है एगस का वेलिई मतलब इदर कितना किसह है गया थैं इपने पास 0 C2 का वेल्यू यहाँ पर पूट करेंगे यहाँ पर पूट करेंगे तो यह एक प्वेश्टन आगे सिंप्लिफाइब हो जाएगा अधा है एक्स का जो वेल्यू है विला 2 ओमेगा कॉस लेमड़ा भिधिए य्यू पि पिधो माइनस्व य्यू एल्यू पिद्सक्रु यूं मामण लेों हम लोग काइज इसमें कुछ कोममल दे सकते हैं यह टी स्क्वे msक्वेयर वाइट जीचओ इसमें टू से टू केंसल आउट हो जाएगा तो फाइनली जो आंसर मिलेगा वह मिलेगा एक्स इकवल टू ओमेगा पॉस लेमडा टी स्क्वेर यू माइनस जी टी बाइ थ्री यह मिल गया मुझे फाइनल यह पार्टिकल का विचलन आया है लेकिन अभी इसका पूरा लास्ट का फॉमूला केलकुलेट नहीं हुआ क्योंकि अभी टी का भी वेल्यू पूट करना मुझे एक बार मैं टाइम देख लेता हूं फिर बाइक का गेम हम लोग नेक्स लेक्चर के अंदर भी कर सकते हैं जी बिलकुल अभी हमारा टाइम होल्मोस फिनिश होने वाला है तो हम लोग जो इसका बागी का बचावा पॉर्शन है यह फॉमूला आगे लेकिन अभी टी का वेल्यू पूट करके इसका फाइनल रिजल केलकुलेट करना बागी है तो हम लोग नेक्स लेक्चर के अंदर फिनिश करेंगे हैं ओके चलो यहां तक कोई भी किसी को किसी भी बचन के तया युआ है तो मुझे मुझे क्यूंट करयें और मेरे नंबर होंगे आपके पास में नहीं है तो मुझे यह जो नंबर है 007-26040-37 drift इस पर वर्ट्थशप कर सकते हैं आप कोल कर सकते हैं और कोई भी गाउट हो तो मुझे मैसेज कर सकते हैं बात कर सकते हैं Otherwise, अपना पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, कोई भी डाउट है, मुझे से पूछते रहो, clear? Okay.